है, ओल्ड का मतलब होता है बहुत ज्यादा बुजुर्ग। अब बुजुर्ग का मतलब एक बात समझ में आ रहा है कि यार अगर आपकी उम्र एक साल है और एक साल से आप हो गए साठ साल के, तो आप तो बुजुर्ग हो गए। इसका मतलब हो गया कि एक से साठ साल का जो टाइम है, बताओ वो छोटा टाइम है, शॉर्ट टाइम है या फिर लॉन्ग टाइम है? भाई लॉन्ग टाइम हो गया ना यार, साठ साल का तो पूरा जीवन जवानी निकल गई, पूरा पढ़ाई लिखाई निकल गई, तो लॉन्ग टाइम हो गया। यहां तक याद हो गया। अब सर लव को कैसे याद रखें? पहली बात तो आप अपने आंसर तक पहुंच जाएंगे, उसके बाद ही ट्रिक बताता हूं। ये लिख रहा है फ्लेम, और फ्लेम का मतलब क्या होता है? लो लपट, आपने देखा कहीं पर आग जल रही है तो फ्लेम है, ठीक है ना, वो गैस जो होती है जलती है फ्लेम होती है। अब यार प्यार के अंदर भी आपने देखा होगा फ्लेम ही होता है। प्यार एक तो ऐसा होता है कि अगर सही बताओ ना, प्यार बड़ा अच्छा वर्ड है। यदि आप किसी चीज से प्यार करते हो, मान लो अपनी स्टडी से प्यार करते हो, तो वो क्या करेगा, आपका जो फ्लेम है ना, आपके अंदर की जो ज्वाला है वो बाहर आ जाएगी, यदि सच्चा प्यार करते हो तो, राइट ना। तो लव बहुत अच्छा है, इसलिए लव के अंदर क्या होता है, फ्लेम होता है, ज्वाल होती है, तभी तो आप रातों रात पढ़ते रहते हैं, तो वो लव है, ठीक है ना। तो दोस्तों ऐसे करके ही याद हो जाएगा। चलो अब come to the point, point पर आ जाते हैं। आर्टिकल की एरर है, सबको मैं बहुत अच्छी तरह से और ध्यान से समझाऊंगा। ये लिख रहा है देखो, mister Rohit lived in the three hundred year old house in Patna, no error. अब देखो सबसे पहले तो बच्चों की समझ में यही आ गया होगा कि सर इसमें जो दे रखा है वो सेकंड वाले में गलती है। बहुत सारे बच्चों के माइंड में ये जवाब आएगा कि सर 300 लिख रहा है यानी 300, और 300 के बाद जो नाउन आएगा वो प्लूरल आएगा। सर ये देखो ये गलत है, ऐसा नहीं होता। इसके अंदर ये कॉन्सेप्ट होता है, अगर कभी भी ना 300 ईयर आ जाए, फिर 400 ईयर, ऐसा कुछ भी आ जाए, तो ये क्या करता है, एक एडजेक्टिव की तरह कार्य करता है। और ये रूल होता है कि अगर एडजेक्टिव और यदि ये नाउन दे रखा है तो एडजेक्टिव से पहले कभी भी दा यूज नहीं होता। बात समझ में आ रहा है, कभी भी दा यूज नहीं होता। तो यहां पर दा यूज नहीं होता, इसलिए ये तीसरा वाला जो है वो गलत है कि the English defeated French in the battle of Waterloo. अब इसमें एक कॉन्सेप्ट मैं बता देता हूं आपको, जब भी कभी किसी भी सब्जेक्ट का यदि नाम आ जाए, इंग्लिश, हिंदी, तो सब्जेक्ट के जैसे मैंने लिखा इंग्लिश, तो इंग्लिश का मतलब है जो हम पढ़ते हैं लिखते हैं वो वाली किताब। लेकिन अगर हम किसी सब्जेक्ट से पहले यदि हम दा लगा देते हैं तो इसका मतलब है कि आप वहां इंग्लिश जानने वाले लोगों की बात कर रहे हैं, यानी इंग्लिश पीपल। The English का मतलब होता है अंग्रेज और इंग्लिश का मतलब होता है सब्जेक्ट। अगर मैंने लिखा यहाँ पर हिंदी, इसका मतलब है हिंदी सब्जेक्ट की बात हो रही है, और दा हिंदी कर दिया मतलब आप हिंदू लोगों की बात कर रहे हैं। बात समझ में आ रहा है ना? मतलब सब्जेक्ट के नाम से पहले अगर दा लगा दिया तो मतलब आप पीपल की बात कर रहे हो। मैंने बोला कि I teach English, मैं इंग्लिश पढ़ाता हूं। अगर मैंने बोल दिया आई टीच द इंग्लिश, बहुत सारे बच्चे तो ये सोचते हैं कि सर जी दा, दा का क्या है, दा तो मतलब कहीं भी लगा दो। ऐसा नहीं है यार, बड़ा बहुत चेंज हो जाता है, ठीक है ना। तो इसको आप हमेशा याद रखना, यदि सब्जेक्ट के नाम से पहले, यदि आप सब्जेक्ट से पहले से हिंदी, इंग्लिश, फ्रेंच, इनसे पहले यदि आप दा लगा देंगे तो वहां के पीपल हो जाते हैं। अब देखो यहां पर ये क्या दे रखा है, the English defeated. The English का मतलब हो गया अंग्रेज लोग। अंग्रेज लोगों ने फ्रेंच को जो है वाटरलू के जो बैटल हुआ था, युद्ध हुआ था, उसमें हरा दिया।
भाई ये बताओ फ्रेंच का मतलब क्या होता है, वहां की फ्रेंच की भाषा है ना, तो फ्रेंच की भाषा को हराया था या फिर फ्रेंच के लोगों को हराया था? भाई अंग्रेज लोगों ने फ्रेंच वाले लोगों को हराया था। तो इस यदि सब्जेक्ट से पहले यदि मैं दा लगा देता हूं तो बताओ ये पीपल हो जाएगा, तो पी, पी, भाई पीपल पीपल को ही तो हराएगा। तो इसका मतलब है कि यार जो सी वाला है वो गलत दे रखा है, यहां पर दा आना चाहिए। समझ में आ गया, कॉन्सेप्ट भी समझा दिया और एरर भी आपको फाइंड करके बता दिया। इसके बाद देखिएगा ये लिख रहा है, अच्छी तरह से ध्यान से समझ लेना, I am elder than you, ये एक्चुअल में आर्टिकल का नहीं, अलग से लिख लिया मैंने। अब सोचो इसमें क्या एरर होगा, जल्दी से दिमाग लगाओ और सोच के बताओ इसके अंदर एरर क्या हो सकता है। अब देखो ज्यादा वक्त मत गवाना, ये क्या लिख रहा है देखो एल्डर ना, एल्डर के बाद आप सोच रहे होंगे यानी I am elder than you, यानी मैं तुमसे बड़ा हूं। भाई एल्डर का मतलब क्या होता है, एल्डर का मतलब होता है सीनियर। तो एक बात बताओ यार, मैंने आपको हमेशा बताया सीनियर एन आई ओ आर, कभी भी लास्ट में आई ओ आर आ जाए ना, सीनियर जूनियर इंटीफीरियर, तो अगर कभी भी इनके लास्ट में आई ओ आर आता है तो आई ओ आर से यदि आप कभी भी किसी की कंपैरिजन करें तो हमेशा उसमें दा नहीं, उसमें टू लगता है। क्या लगता है? टू लगता है। यस और नो। जैसे मैंने आपसे बोला कि तुम मुझसे सीनियर हो, मतलब you are senior to me, than नहीं आएगा। बच्चे कंफ्यूज हो जाते हैं कि वो कंपैरिजन हो रहा है तो सर जी then लगा दो। भैया then वहां नहीं लगता जहां सीनियर जूनियर इंटीफीरियर जिनमें लास्ट में आई ओ आर आ जाए। अब यहीं से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूं। अब देखिए ये क्या लिख रहा है, आई ओ आर लिख रहा है ना। सीनियर का मतलब होता है एल्डर, मतलब बड़ा, एल्डर माने भी बड़ा होता है। तो मतलब एक बात तो यार क्लियर है कि जो सीनियर के साथ रूल चलेगा वही एल्डर के साथ चलेगा। तो सीनियर जूनियर इंटीफियर इनके बाद क्या आता है, टू आता है। ये पूछा गया है भाई साहब, इसलिए मैं ज्यादा ध्यान दे रहा हूं। तो यहां पर क्या आएगा बताइए, एल्डर के बाद आ जाएगा टू, ना कि then. तो इसलिए गलती कौन से पार्ट में, तीसरे पार्ट में गलती है। समझ में आ गया। इसके बाद देखिएगा we are going to Chennai by a train, यानी कि हम एक ट्रेन के माध्यम से चेन्नई जा रहे हैं। तो पहले आप इसमें एरर फाइंड करो, कर लिया, ठीक है। मुझे पता है कि हाँ ये ना ऑनलाइन टेस्ट नहीं हो रहा है। तो देखो अब क्या करना है, इसमें चौथे वाले में गलती है। गलती क्या है देखो, हमेशा याद रखना, जब भी कोई ट्रांसपोर्ट की जो भी चीजें होती हैं, जैसे कि ट्रेन होती है, बस होती है ना, एरोप्लेन होता है, तो उनसे पहले कभी भी आपको आर्टिकल यूज नहीं करना। बात समझ में आ गया, आर्टिकल यूज नहीं करना है। सर आर्टिकल यूज कब नहीं करना है, जब उससे पहले अगर बाई वगैरह दे रखा है ना, बाई दे रखा है तो याद रखना कि बाई के बाद अगर यदि कोई भी ट्रांसपोर्ट की चीज आती है जो आपको एक जगह से दूसरी जगह ले जाती है, उससे पहले कभी भी आर्टिकल यूज नहीं करते। बताओ समझ में आ गया, ठीक है। वो कब नहीं करते, जब बाई आए। तो चौथा वाला गलत है, इसीलिए मैंने यहां पर एग्जांपल भी लिख दिया, I have a car, मेरे पास एक कार है। तो यार एक बात बताओ, यहां पर हम आर्टिकल यूज करेंगे, क्यों करेंगे? क्योंकि काउंटेबल सिंगुलर काउंटेबल नाउन है, और रूल ये होता है कि सिंगुलर काउंटेबल नाउन के पहले आपको आर्टिकल का यूज करना पड़ता है। यस और नो। तो यहां पर देखो बाई वगैरह दे रखा है क्या? नहीं, मतलब जब बाई नहीं दे रखा तो ये वाला रूल तो चलेगा ही नहीं। जब बाई दे रखा होता है तभी उसके बाद आपको ट्रांसपोर्ट की चीज में ए एन दा नहीं लगाना। यदि बाई नहीं दे रखा है तो अगर कहीं भी ट्रांसपोर्ट की चीज आती है तो उससे पहले आपको ए एन दा लिखना है, अगर वो सिंगुलर है तो।
क्लियर है ना? इसके बाद देखो नेक्स्ट क्वेश्चन है कि nowadays I am not interested teaching Hindi. सोचो अब इसे पढ़ रहे होंगे और आपके तुरंत दिमाग में आ गया होगा और सर आपने तो ये गलत क्वेश्चन लिख दिया। आ, अगर आपने अच्छी तरह से कल की प्रीपोजिशन की यदि वीडियो देखी होगी तो आप आराम से इसमें गलती फाइंड कर देंगे। इसमें दो गलतियां हैं। पहली गलती तो ये कि बताओ इंटरेस्टेड के बाद मैंने कल कौन सी प्रीपोजिशन बताई थी, याद करोगे पढ़ोगे तभी तो याद रहेगा। इंटरेस्टेड के बाद मैंने आपको बताया था इन, इंटरेस्टेड के बाद क्या था इन। सर जी याद कैसे करें, ले यार कुछ ना कुछ ट्रिक बनाई दूं। ये क्या लिख रहा है बता, इन लिख रहा है ना, तो बस याद रख ले कि यदि इंटरेस्टेड आ जाए ना तो इंटरेस्टेड के बाद इन आता है। दोस्त कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए, समझ लेना। नहीं आए ना तो कमेंट बॉक्स में एक नहीं चार कमेंट डाल देना, एक तो पढ़ ही लूंगा। <laughs> ठीक है, तो अब इसमें याद रहेगा कि यार इंटरेस्टेड में I N आता है तो समझ ले उसके बाद भी इन आएगा। तो यहां पर क्या आना चाहिए, इन आना चाहिए। पहली वो मैंने जानबूझ करके नहीं लिखा है, यानी कि तुमको दोबारा से रिकैप तो हो जाएगा। तो यहां पर देखो इन आना चाहिए, लेकिन इसमें एक गलती और है, समझ लेना ये गलती तो है ही नहीं, इसमें एक गलती और है, वो फाइंड करो। देखो कभी भी याद रखना नाउ डेज नहीं होता, वो होता क्या है, वो होता है नाउ अ डेज, ए आता है बीच में, now a days. Now days का मतलब होता है these days, यानी आजकल की बात हो रही है। क्या हो रही है, आजकल की बात हो रही है। नाउ डेज का मतलब होता है आजकल। इसके बाद देखो नेक्स्ट मैं आपको ट्रिक टू लर्न ये बता देता हूं। एक बच्चे ने मुझे कमेंट में पूछा था, बेचारा दो तीन बार कमेंट कर चुका था, लास्ट में कम से कम दो महीने पहले की मैंने कमेंट कल पढ़ी थी। प्रेजेंट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में पूछा था और एक पास्ट कंटिन्यूअस टेंस के बारे में। इसमें उन बच्चों का पूछना था कि सर इनके साथ जो वर्ब वगैरह आती है इनको हम भूल जाते हैं, हमें ये नहीं पता होता कि वॉज वर्ब कब लगता है और किसके साथ लगता है। हमको ये तो पता है कि सिंगुलर प्लूरल कुछ होता है, लेकिन हमें ये भी नहीं पता कि वर्ब सिंगुलर कौन सी है प्लूरल कौन सी है। तो भाई देख, चिंता मत कर, टेंशन मत ले, सारा चीज बताऊंगा। देख यार सिंगुलर का मतलब क्या होता है, एक बात होता है, और एक होता है प्लूरल, यस और नो। इस सिंगुलर का मतलब होता है कोई चीज एक और, प्लूरल का मतलब होता है कोई कोई भी चीज एक से ज्यादा हो, पर्सन हो या फिर प्लेस हो, कोई फर्क नहीं पड़ता। सिंगुलर एक बात तो है। अच्छा ये बता, सिंगुलर कम रहेगा या प्लूरल कम रहेगा? सिंगुलर कम कम रहता है ना, और प्लूरल जो होता है ज्यादा होता है। अगर एक से ज्यादा होगा तो वो तो भाई प्लूरल हो जाएगा। बस ये समझ में आ गया। अब देख ये वाली चीज है ना, तो आ, याद याद रख लेना भाई कि he she it name singular subject यदि आ जाए तो इनके साथ आपको इज लगाना है। You they we और प्लूरल सब्जेक्ट आ जाए तो इनके साथ आर लगाना, आई के साथ एम लगाना। सर ये तो हमको चलो याद कर लेंगे, लेकिन कंफ्यूजन हो जाता है। कभी तो हम क्या करते हैं इनके साथ आर लगा देते हैं, कभी इनके साथ इज लगा देते हैं। देखो बच्चों, आप ये मत सोचो कि आप अगर बहुत अच्छे हैं तो सारे बच्चे अच्छे होंगे, ऐसा नहीं है यार। चैनल पर मैं कमेंट पढ़ता हूँ तो बेचारे ऐसे ऐसे होते हैं, उनकी कमेंट से मुझे अंदाजा लग जाता है कि कितना कमजोर है। ठीक है, तो उन सब के लिए थोड़ा सा ध्यान देना पड़ता है। ये बताओ, देखो मैं इनको अभी याद कराता हूँ, is R M. ये बताओ is are में से इज के कितने आ रहा है डिजिट बताओ। ये देखो एक दो, इसमें दो आ रहा है ना, इसमें कितने आ रहे हैं एक दो तीन, इन्हें काउंट करो तीन आ रहे हैं। ये बताओ इनमें छोटा कौन सा है, इज छोटा है ना, छोटा मतलब सिंगुलर, तो इज क्या हो जाएगा सिंगुलर, यानी कि जो भी यदि सिंगुलर सब्जेक्ट आएगा तो इनके साथ हम क्या लगा देंगे इज। समझ में आ गया। तो आर क्या हो गया तीन, प्लूरल हो गया। अब इनमें मैच करके देख लो, बताओ दो छोटा है ना तो मतलब एम सिंगुलर होगा, भाई आई के साथ आता आई सिंगुलर ही होता है, और आर जो होता है वो बड़ा होता है तो ये हो जाएगा प्लूरल। समझ में आ गया। अब देखो इन्हीं को जो मैंने ये सब चीज बताई है ना, इन चीजों को अब आपको एक्स्ट्रा याद नहीं करना, आप यहीं से याद रख लेंगे। पास्ट कंटिन्यूअस की जो वर्ब होती है वॉज और वर, इनको याद करने का तरीका बहुत सरल है, ये भी ट्रिक बता देता हूं। ये बताओ यहां पर आप इनको तो याद कर ही लेना, ये आ रहा है ना इज, अब जिस लास्ट में क्या आ रहा है बताओ एस, इसका मतलब है कि इसके लास्ट में क्या आ रहा है बताओ एस आ रहा है ना, यानी कि इज के साथ, यानी जितने भी ये नाउन दे रखे हैं, सब्जेक्ट दे रखे हैं, इनके साथ इज आता है, तो इसका मतलब है कि इनके साथ भी वॉज आएगा। क्यों आएगा भूल भी नहीं पाएंगे क्योंकि दोनों में एस आता है। तो याद रखेंगे यार जो सब्जेक्ट is का होगा वही सब्जेक्ट जो है उसका वॉज का हो सकता है, दोनों में सेम सिमिलरिटी आ गई। इसके बाद देखिएगा ये सारे प्लूरल हैं, इनके साथ आर आता है, तो अब कंफ्यूज हो जाएंगे सर वॉज आए या फिर वर आए इन सभी के साथ। भाई ऐसा बता दो कि अलग से याद ना करना पड़े। लास्ट में क्या आ रहा है बताओ आर ई, तो देखो इसमें क्या आ रहा है आर ई, ये दोनों मैच कर रहे हैं ना, इसका मतलब ये हुआ कि इनके साथ क्या आएगा आर, तो इनके साथ भी वर ही आएगा, ठीक है ना। तो याद हो जाएगा नहीं हो जाएगा, कोई दिक्कत नहीं है ना। यानी जो आर के साथ आता है सब्जेक्ट, राइट ना, वही वर का सब्जेक्ट हो सकता है, जो वॉज का होगा वही इज का होगा, क्योंकि दोनों में सिमिलरिटी मैंने बता दी है। आई सिंगुलर इसलिए ये अलग से होता है एम। अच्छा अब देखो यहां पर मैं आपसे पूछता हूं, आप खुद बताना, इनमें क्या करना है आपको कि सिंगुलर वर्ब छांटनी है। छांटो, लगाओ दिमाग, मैं आपको थोड़ा हाईलाइट कर देता हूं। इनके अंदर देखो सिंगुलर बताना, यहां पहले आप, चलो मैं पूरे को बता देता हूं यार, कोई दिक्कत नहीं आएगा। ये देखो ये लिख रहा है ना दो, इसमें दो आ रहा है ना, आ रहा है नहीं आ रहा, दो लेटर आ रहे हैं, इसमें कितना आ रहा है तीन, इसमें दो, इसमें तीन, इसमें कितना आ रहा है चार, और इसमें आ रहा है तीन, और इसमें आ रहा है चार, यानी ये आपके जोड़े हैं। अब इन जोड़ों के अंदर आप आराम से पहचान लोगे कि सिंगुलर और प्लूरल कौन सा है। बताओ सिंगुलर कौन सा है, देखो दो आ रहा है इसका मतलब ये कम है तो ये सिंगुलर है, एम कम है मतलब सिंगुलर है, आर प्लूरल है क्योंकि ज्यादा आ रहा है। समझ में आ गया। ये देखो तीन है, तीन कम है चार से तो मतलब ये सिंगुलर हुआ, वर ज्यादा है ना तो मतलब ये प्लूरल हो गया। हैज है में देखो हैज क्या है तीन, इसका मतलब ये सिंगुलर, हैव ज्यादा है चार आ रहा है इसमें ना तो ये हो जाएगा प्लूरल। याद हो गया ना, अलग से याद नहीं करना पड़ा। अब एक चीज और याद रखना कि देखो ये ना, ये एक कंटिन्यूअस एक्टिविटी को शो करता है। जब कोई चीज कंटिन्यूअस होती है तो उसमें आपको आईएनजी लगाना, ये अलग से याद मत करना। मैंने आपसे कहा कि मैं तुम्हें पढ़ा रहा हूं, तुम पढ़ रहे हो, तो और मैं दौड़ रहा हूं, इसका मतलब मैं दौड़ रहा था, इसका मतलब ये हुआ कि यार दोनों के अंदर जो एक्टिविटी है वो कंटिन्यूअस चल रही है। कंटिन्यूअस बोले तो इंग मतलब रिंग। अब रिंग क्या होता है? रिंग रिंग एक छल्ले टाइप की होती है ना। अब रिंग को यदि आप धरती पर ना एक प्लेन पर यदि आप छोड़ दोगे स्पीड से तो वो क्या करेगी? राउंड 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 ऐसे ऐसे करके घूमती चली जाएगी। बोलो यस और नो। तो यानी वो कंटिन्यूअस हो रही है, तो उसमें आ जाए इंग रिंग से याद रख लेना कि कंटिन्यूअस टेंस आ जाए, कहीं पर भी किसी भी टेंस का नाम कंटिन्यूअस आ जाए उसमें आपको आईएनजी लगाना है। आईएनजी और हैज एफ के साथ आता है थर्ड फॉर्म, ये वाली बात आपको याद कर लेनी है। लेकिन अब देखो यहां पर आएगा डू, इसमें कितना आ रहा है दो और डज में कितना आ रहा है तीन, ये अलग है प्रेजेंट इंडेफिनिट का, ये ये याद रख लेना, do plural होता है और डज ये होता है आपका सिंगुलर, ठीक है। एक एग्जांपल है, अब सोचना, he working for his parents, यानी वो अपने माँ बाप के लिए काम कर रहा है। अब यार एक बात सोचो, ही सिंगुलर है या प्लूरल है? ही माने वह, मतलब ये सिंगुलर है। अब सिंगुलर का मतलब क्या हुआ कि जो कम डिजिट वाला हो, देखो एक तो तीन, इसमें कितना आ रहा है दो, इसमें तीन, इसमें तीन और इसमें चार। बताओ कम डिजिट वाला है ना वो ही आएगा। आप यहां पर चेक करो इन दोनों के अंदर, क्योंकि is R M ये एक होता है ना, हमने एक ग्रुप में ले लिया, सिंगुलर है मतलब इसमें दो वाला आएगा, इज आ सकता है। इनमें देखो तीन और चार में वॉज वर में से क्या आ सकता है, इसमें वॉज आएगा क्योंकि वो कम वाला है, कम होता है।